How to make a LAN cable. आइए सीखते हैं एक मिनट के अंदर आप LAN cable को अपने घर पर ही कैसे बना सकते हैं। इसके लिए चाहिए होता है आपको एक cable cutter, crimping tool, LAN cable और LAN cable एडॉप्टर। सबसे पहले लैन वायर को केबल कटर के माध्यम से कुछ इस तरीके से काटकर बाहर निकालना है। अगर आप cat6 या फिर 6e केबल का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको सेपरेटर्स भी देखने को मिल जाएंगे, जिसे कि आप crimping tool में दिए गए ब्लेड के माध्यम से इजिली काटकर अलग कर सकते हैं। केबल के अंदर आपको छोटे छोटे कॉपर वायर्स देखने को मिल जाते हैं, जिन्हें कि 568B पैटर्न में आपको अरेंज करना है। ध्यान रहे ये पैटर्न केबल के दोनों सिरों पर एक ही जैसा होना चाहिए। अगर आप एक लैन क्रॉसओवर केबल बनाना चाहते हैं तो आप 568A का इस्तेमाल कर सकते हैं एक सिरे पर, लेकिन बेहतरीन स्पीड के लिए आप 568B को ही दोनों सिरों पर इस्तेमाल करें, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड भी है। वायर्स को अरेंज करने के बाद आप crimping tool के कटर से इन सारे वायर्स को आप बराबर में रखकर हल्का सा ट्रिम कर लीजिए, जिससे कि सभी वायर्स बराबरी में आ जाएं। अब जरूरत पड़ेगी आपको एक लैन एडॉप्टर की, जहां पर इन वायर्स को आपको इंसर्ट कराना है। वायर को अच्छी तरीके से एडॉप्टर में इंसर्ट करने के बाद आपको जरूरत पड़ेगी आप crimping tool की, जहां पर आप लैन एडॉप्टर को कुछ इस तरीके से crimping tool के अंदर रखकर आप तेजी से प्रेस करते हैं, जिसके बाद लैन आपकी पंच हो जाती है और अब आप इसका इस्तेमाल इंटरनेट एक्सेस करने के लिए कर सकेंगे।